पाकिस्तान से अपने प्यार सचिन के लिए भारत भागाई सीमा हैदर जो इन दिनों खूब चर्चाओं में च्छाई हुई है उन्होंने रक्षा बंधन का तियोहार मनाया है पाकिस्तान से आने और अपने प्रेमी सचिन मीडा से चोरिछे में ब्याह रचाने के बाद सीमा हैदर पूरी तरह से हिंदू धर्म को अपना चुकी है वो किसी सामान्य हिंदू परिवार की बहू की तरह सभी पारंपरिक रिती रिवाजों को निभाती है लिहाजा सीमा हैदर ने रक्षा बंधन का भी तेवहार मनाया है भारत में अपने पहले रक्षा बंधन पर उन्होंने अपना एक भाई भी बनाया है जिनको इन्होंने राखी भी बांधी है सीमा हैदर को आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि वो किस तरह से इन जनाप को राखी बांद रही है। इनके राखी भाई का नाम है एपी सिंग। एपी सिंग एक जाने माने वकील हैं, जो जोलंत मुद्दों पर अपनी बेबाक राय के लिए खूब चर्चाओं में रहते हैं। एपी सिंग ने भी सीमा हैदर को अपनी बेहन का दरजा दिया है। सीमा हैदर ने अपने नए भाई एपी सिंग को राखी बांदने के बाद कहा कि वो बहुत खुश हैं कि उन्हें एपी सिंग जैसे बड़े भाई मिले। SEMA हैदर ने कहा कि उनको इस बात से बहुत खुशी है कि वो खुद उनसे राखी बंधवाने के लिए उनके घर पर पहुँचे SEMA हैदर ने कहा कि वो इसे अपना सौबाग्य मानती है वही सीमा हैदर को अपनी बहन बनाने वाले एड़ोकेट एपी सिंग ने भी उनको आशिरवात देते हुए कहा कि वो सीमा हैदर को भारत की नागरिक तादिलवा कर ही रहेंगे सीमा हैदर जब से पाकिस्तान से भारत आई है तब ही से वो लगातार चर्चाओं में बनी हुई है आपको बता दें कि सीमा हैदर अपने चार बच्चों के साथ पाकिस्तान से नेपाल और फिर नेपाल के रास्ते भारत चलिया आई थी लेकिन वो जड़ा दिन तक बची नहीं रह सकी पुलिस ने इनके पाकिस्तानी नागरिक होने का पता लगते ही इनको और इनके प्रेमी सचिन को हिरासत में ले लिया था उनसे यूपी एटियस ने कई राउंड की लंबी पूश ताज भी की थी इसके कुछी दिनों के बाद इनकी और सचिन की शादी ये एक तस्वीर भी सामने आई थी सचिन का परिवार इनको पहले ही अपना चुका है वो सीमा हैदर को बहु के रूप में पाकर बेहत खुश है सीमा हैदर भी किसी पारमपरिक हिंदू परिवार की बहु की तरह सभी नियम काईदों को निभा रही है और वो तमाम रीती रिवाजों को भी उसी तरह से निभा रही है जैसे आम हिंदू परिवारों की बहुएं करती है सीमा हैदर पहले ही कह चुकी है कि वो अब कभी पाकिस्तान वापिस नहीं जाना चाहती वो भारत में अपने नए परिवार के साथ रहना चाहती है वकील एपी सिंग ने कहा कि उनके पास काफी राख्याई हुई थी उनमें से एक राखी सीमा की भी थी उनकी माताजी ने उन्से कहा था कि जो बेहने बहुत दूर है उनके पास नहीं जा सकते लेकिन जो नजबीक हैं उनके घर आप जा सकते हैं इसी वजह से वे सीमा के गर राखी बंधुआने आये हुए हैं उन्होंने कहा कि वो तन मन और धन से सीमा हैदर के साथ हैं और उनके बच्चों के वो मामा है, सीवा हैदर को लेकर ये चर्चाएं भी हैं, कि उनको बिग बॉस से बुलावा आ सकता है, इस पर उन्होंने फिलहाल कुछ भी कहने से परहिज किया है, इस खबर में फिलहाल इतरा है, बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है, वन इंडिय कि साथ.